हेलो स्रेंट्स आज हमारा मोशन इन स्टेट लाइन का थर्ड लेक्चर है सेगेंड लेक्चर में हमने डिस्कस किया था इस्टेंस के बारे में और इस्टेंस के बारे में माँ इन ममें डिस्टेंस किया होता है अदिशन किया होथ है यि कि इस्टेmर्ण supernatural लेंथ टौड जरौ जबूर्टल पाथ होता है उसकी लेंथ यहोँ इस्टेंस एटिस्स नोह इस्सेंस अर इसस्टेशन्ट क्या होते है nécessaire ठिक है अगर मैं X final लिख दूं किस से X2 से और X 1 से ड़ेलटा X will be X2 minus X1 ठीक है तो आज की लेक्षर है हम डिसकस करेंगे speed के बारे में और velocity के बारे में ठीक है तो पहले बात करते हैं किसकी A speed की अब एक example समझते हैं कि for example मैंने डाटा लिया टाइम एक person A एक person B का distance जीरो है दोनों का distance निटेंस कवर भी जीरो एक सेकिड के बाद यह में और भी में में अब बड़ी अब डिस्टेंस टाइम किसाथ कवर कर रहा है अब कॉन जल्दी ज्यादा कि अब इस अब तो मैं बोलू हुआ कि बी की स्पीड एसे ज्यादा है क्या बोलू हुआ मैं बी की स्पीड speed of B is greater than speed of A because B is covering more distance than A in the given time and speed को define कैसे करते हैं speed होती है जितना body unit time में distance traveled करती है तो फिर समझते हैं इसको speed is distance traveled by the body per unit time की unit time में या ऐसे एक सेकिंड में या एक मिनट में जितना distance cover करती है उसको बोलते हैं क्या speed ठीक है जैसे हम डेली लाइफ में क्या बोलते हैं कि speed है 60 km per hour तो इसका मतलब क्या होता है कि ए घंटे में कितनी कि इस्टेशन कवर किया 60 km तो distance covered by in unit time unit का मतलब one second one minute और one hour is known as speed जैसे लाइट के लिखते हो three into 10 देश पाव एट मीटर पर सेकिंड मतलब यह लाइक स्पीड मतलब लाइट एक सेकेंड में कितना डिस्टेशन कवर कर रहे है 3 into 10 देश पाव एट मेंटर तो स्पीड क्या हो गया it is distance traveled by the body per unit time की unit time में कितना distance travel कर रहे है और इसके formula कैसे लिखेंगे इसके formula हम लिखेंगे हम डिस्टेश ट्रेवल कि डिवाइड बाइट टाइम टेकन जैसे अगर मैं 0 से एक सेकंड के लिए बात करूं तो एक स्पीड कितनी है टू मिटर पर सेकंड क्योंकि ए ने एक सेकंड में कितना डिस्टेशन कवर किया टू मिटर तो टू मिटर पर सेकंड बीने थ्री मिटर पर सेकंड ठीक है तो स्पीड समझा गी it is the distance traveled per unit time is known as speed next speed ki SI unit क्या होगी speed ki SI unit distance unit क्या पढ़िधी क्या पढ़िधी क्या मिटर सेकंड तो speed क्या मिटर पर सेकंड और कई पर इसको क्या सिलिखते हैं मेटर पर सेकंड यह भी सेकंड पुर लेगे सेकंड इन्वर्स कोन गया तो दोनों बात एक है मेटर सेकंड यह फी लेन अब टिस्टेंस कोन्सी कॉंटिृटि थी कोई डिरेक्शन नी थी तो फिकेलन भी कैस पीड भी एक तरह है कि明श्री की सिट्पी पास इसरफ मेगनेचीड नहीं कुई टाने सिरफ मेंकिर यह होगी ठीक है अब हम बात करेंगे किसकी विलोष्टी की यह वी तुम ने शुनुना है विलोस्टी क्या होता है विलोस्टी velocity की अभि हामने क्या रहे था, distance traveled by the body per unit time, यह में लिखुँआ, displacement of the body per unit time is known as velocity. difference था, distance में और displacement में, तो जब displacement ले रहे हैं body की और given time ले रहे हैं तो बनेगी क्या velocity, जब distance ले रहे हैं तो बनेगी क्या speed, तो velocity का formula, general formula क्या हो गया, velocity का, velocity का formula हो गया, displacement covered per unit time. एक example समझें इसको, ठीक है, for example, कि एक एक पॉइंट एक person है, वो A से पहले गया C पे, then C से गया B पे, ठीक है, C पे, C से गया B पे, ये distance से सपोस 2 meter, let ये distance सपोस 4 meter, imagine कर रहे हैं, और जो मेरा ये distance है, A से B, ये given है, सपोस 5 meter, ठीक है, मैंने बोला कि इसकी पहले तो speed बताओ, उसको A से B जाने में time लग रहा है, दो second का, कितना? दो second का, A से B जाने में, या मितलब A से पहले C गया, C से B गया, A से B नहीं किया हो, तो speed का formula क्या है, distance traveled per unit time example से कर रहे है, distance कितना travel किया है, इने, distance क्या है, total path, तो A से C 2 meter, C से B 4 meter, तो 2 प्लस 4, 6, 6 meter तो क्या हो गया उसका, distance divided by 2, तो that will come out to be 3 meter per second, तो ये तो आगियो कि speed, speed क्या है, distance traveled by the body, next है, velocity, velocity में क्या है, displacement per unit time, initial point क्या है, A, final point क्या है, B, displacement क्या है, 5, A से B तो 5 by 2, that will come out to be 2.5 meter per second, तो ये होगि उसकी velocity, तो velocity में देखना हमने displacement कितना ही कवर कर रहा है per unit time, और speed में देखना हमने distance कितना कवर कर रहा है per unit time, velocity की SI unit की बात कर रहे है, तो इसकी SI unit क्या होती है, meter per second, because displacement की meter था time second, और कैसे लिख सकते हैं, इसको meter second inverse, displacement vector quantity थी, तो velocity क्या है, मेरी एक vector quantity है, अब अगर velocity vector quantity है, इसका मतभ़ विलोस्टी कोईना की direction होगी, ये point note रखना, velocity की direction कीदर होती है, velocity की direction होती है, in the direction of displacement की जीस तरफ बोड़े to final position, तो इसका मतलब, velocity की direction क्या है, initial position to final position, in the direction of displacement, clear, ठीक है, समझा आगे, note करो है से, अब next topic पढ़ना है, हमने speed की एक type ही पढ़ना है, speed वही है, distance travel परना है, अब हम बात करेंगे किस की, अब हम बात करेंगे, average speed की, इसको देखके न मैं बच्छे डर जाते हैं कि average speed क्या हो गए, average speed का example देता हूं, For example, तुम A point से B point पर गए, A point से B point पर गए, किसी गाड़ी में गए अपनी और किसी random pass से गए, तो जो तो कुमारा गाड़ी का meter होता है, measure करने वाला, जो बताता है, इतने kilometer गाड़ी चलगी, उसको बोलते हैं क्या, odometer, पहली बात तुम मझे बताओ, ये odometer, distance measure करेगा है, displacement, odometer तो मुझे बताता है, गाड़ी कुल कितनी चली है, तो odometer क्या measure करता है, distance, देके, उस odometer ने बोला, कि A से B जाने में सपोस, तुमें लगे 2 घंटे, कितने, 2 घंटे, और odometer से जब distance measure किया, तो वो distance था सपोस, 100 km, तो मैं तुमें डाटर दे दूं, मैं बोलूं, भी 100 km का speed, speed will be 100 by 2, that will be तुम बोलोगे sir, around 50 km पर आर की speed से चले होगा, कि इतनी speed से 2 घंटे चलो, तो क्या 100 km कवर हो जाएगा, बट क्या गाड़ी की speed हर टाइम 50 थी क्या, कभी up हो रही थी, कभी down हो रही थी, बट अगर मैं इस speed से 2 घंटे चलूं क्या distance same cover होगा, तो इस speed को average speed, तो average speed कुछ नहीं है, हमने क्या किया, total distance जितना cover किया वो लिया, total time लिया और दोनों को divide कर दिया, तो average speed का formula क्या हो गया, total distance covered, जितना total distance cover कर रहा है, upon में total time taken, that will be our average speed, average speed वो speed नहीं है, जो at a time होती है, average speed is defined for the complete time, अगर हमें किसी particular time पर define करनी हो, जो तुमारा speedometer note करता है, जैसे तुम बोलते हो गाड़ी की speed सतर किलोमेटर पर आर से चल रही है, हमारी गाड़ी, उसका मतलब यह है कि उस instant पर या उस second पर गाड़ी, सतर किलोमेटर पर आर की speed स चल रही है, but वो speed average speed नहीं हो, speed होती है, instantaneous speed, उसके बारे में अगला lecture नहीं बात करेंगे, instantaneous speed क्या होती है, अभी के लिए बात कर रहे है, average speed क्या, तो average speed हमारी कितनी है, average speed का मतल हमतला समझ आ गया, जितना total distance पर किया, अब वे जितना total time ले इस, average speed, अब बात आती है क्या, कि सब्सक्राइदिट हो तो बीश्टेसरेंट करें चलने से भी अगर गीवन स्भी तो कवर होगा सेम जितना हमने एक्ट्वल में कवर किया यह मतलब होता है इसकी युनिट भी अगें मिटर पर सेकिंड ठीक है तो अब नेक्स्ट है क्या टॉपिक हमारा यह समझागे अब इसको मैं रब कर दे तों यह डाटा इस इस रहने दो अब मैं डिफाइन करूँ है क्या एवरेज विलॉस्टी अब मैंने ए से बी तक का सीधा डिस्टे में जेकर लिया मतला मैं बोलूँ डिस्प्लेश्ट किलोमेटर गए पहले तो हम पूरा राउंड करके जा रहे हैं अब मैंने शोटेश पाथ लिया सीधा गया ठीक है सीधा म किम फॉराइज विलॉस्टी कितनी हो जाएगी? दिस्प्लेश्मेंट कितनी है? 50 Kilometre upon time कितना? 2 hour, that will come out to be 25 Kilometre per hour. तो अगर मुझे अबरेज विलॉस्टी डिफाइन करनी ही, तो मैं क्या बोलूँ हूँ आ कि average velocity is displacement per unit time taken, displacement per unit time taken that will be our average velocity, average velocity क्या होगी? कितने displacement होगी? कितना total time था? आ मैंने क्या बोला था? displacement कैसे लिकेंगे? x2 minus x1 और time को कैसे लिकेंगे? suppose t2 minus t1, t1 initial time t2 final time x1 initial position x2 final position और इसको लिकेंगे? delta x change in position upon delta t change in time this is the formula for the average velocity, इसको फिसिकेंगे? delta x by delta t or I can say change in position upon me change in time that will be known as average velocity. displacement upon time क्या याद रखने से अच्छा? क्या याद रखो? change in position divided by change in time, ठीके? तो average speed और average velocity में क्या difference आया? इसमें क्या लिए हमने? total distance covered और इसमें हमने क्या लिया? displacement, note कर लो इसे. अब important word बड़ते हैं कि k speed की और velocity के, ठीक है? अच्छा speed जनरलाइस्टरम है, distance covered time, average speed और instantaneous speed define करेंगे, तो अगर speed बोले तो हम average speed की बात कर रहे हैं, ठीक है? अब हमने पिछले lecture में पढ़ा था क्या कि जो displacement होती है, वो distance के equal होती है या कम होती है, बताया हमने पिछले lecture में, अब देखो, velocity के है, displacement upon time, speed के है, distance upon time, तो अगर displacement distance से कम है, तो I can say, जो average speed है, sorry, displacement के लिए, जो average velocity है, that will be less than average speed और equal to average speed, की जो average velocity है, वो average speed से कम होगी या ब्राबर होगी, अब ब्राबर कब होगी, distance और displacement ब्राबर कब थे, जब बोड़ी एक ही लैन में चलती है, एक ही ड्रेक्ट, connection में, तो average velocity of the body will be equal to average speed कब वन and body travels in a straight line in one direction, तो उस case में distance of displacement ब्रापर हो जाएंगे, तो average, PDP average ब्रापर हो जाएंगे, अब देखो, क्या distance covered कभी negative होता है, नहीं, distance covered कभी negative नहीं होता, या 0 होगा, 0 कभ जब उसी point पर खड़े हैं, या वो बढ़ता रहेगा, तो average speed की value भी negative नहीं होगे, तो average speed can never be negative, अगर बात करें, average velocity की negative हो सकता है, यह हो सकती है negative, average velocity can be positive, negative or 0, तो यह negative हो सकती है, negative होने का मतलब क्या है, वो हमें direction बताएगी, कि body किस तरफ move कर रहे, जैसे कल में displacement example बताएथा ना, कि positive आये तो towards positive x-axis लिए थी, negative आये तो towards negative x-axis, तो ऐसे velocity positive आये तो इस direction में, negative आये तो इसके opposite direction में, ठीक है, कुछ negative sign हो, basically direction बताएगे कि इसकी average velocity की, और average speed की direction होती ही नहीं, तो में मेंशा क्या होगी, एक positive value होगी, clear, समय आ गया, तो इन points को note कर लो, इसके बाद कुछ numerical solve करते हैं, अब NCRT question आये, बोला एक body है, अच्छा इसमें बड़े सारे data दिये थे, मेरे को सिरफ P और Q point पुछा था, तो मैंने P का distance रिख दिया 360 meter, और Q का distance रिख दिया 240 meter, बोला एक body हो, O to P गई 18 second में, और P से Q 6 second में, बोला average velocity निकालो, और average speed निकालो, from O to P, तो पहले बात करते हैं, body O से P पे गई, अच्छा, motion के straight line है, तो straight line move कर रही है, O से B मुझे बताओ distance कितना है, 360 meter है न, और displacement कितनी, वो भी 360 meter, सेम क्यों होगे, क्योंकि A की direction में है, और A की line के लिख कर रहे हैं, तो चाहे average velocity निकालो, चाहे average speed निकालो, एक ही आएगी, तो average velocity निकाल देते हैं, और speed भी उसी के एक कोल होगी, तो average velocity और average speed, इस case में सेम आएगी तो मैं कट्था निकाल रहा हूँ, distance कितना, 360, distance कितनी, 360, time कितना लिया, 18 second, तो 18, तो cut कर देना, it will come out to 20, अच्छा, याद रखना बड़ी गंदी आज दिया, प्लस 1 में, unit ने रिखते हैं, क्या unit आएगी, distance कितना है, meter में, time कितना है, second में, तो 20 meter per second, ठीके, next part, O to P and back to Q, O से P गई, फिर P से Q वापस आगे, अब मुझे बताओ कि distance कितना है, displacement कितनी है, distance और यहां में बोलूँगा, displacement, distance कितना, O से P कितना, 360, वापस कितना है, यह 240 पे है, तो इसका मतलब, यहां से यहां तक कितना होगा, 120 meter होगा, 240 में 120 याड़ करेंगे, तभी 360 बनेगा, तो O से P 360, plus P से Q 120, तो distance कितना होगा, 360 plus 120, 360 plus 120, that will come out to be 480 meter, और time कितना होगा, 24 second, 18 plus 6, 24, तो time दोनों के लिए सेम है, कितना, 24 second, तो average speed, that is distance over time, distance कितना है, 480, तो time कितना, 24, so that will come out to be, 20 meter per second, कट करेंगे जब इसको, ठीक है, unit जान रखना, आप अब अब अगेन नी कालना है, displacement, आप मझे बताओ displacement कितनी होगा, displacement initial point किया है, O, final point किया है, Q, initial point O, final point Q, यह यह, displacement किया होगा, shortest path, तो O से Q तक किया distance, that is 240, time कितना है, 24 second, so average velocity, क्या formula होगा, average velocity का, displacement by time, तो 240 divided by 24, that will come out to be, 10 meter per second, तो यह, NCRT कोशन आपका, स्वोलगा होगा, ठीके, नौट कर लोगा है, अब जो कोश्चन की फोटो शो होई, हमने पड़ा है, average speed का formula, total distance divided by total time, अब ना तो distance दिया है, ना time दिया है, तो कैसे निकाले, तो क्या करेंगे, इसमें पहले diagram नौसर से पहले दो, A से B, जाते हुए speed है V1, वापस आते हुए speed है V2, तो जब ऐसा कोश्चन दिया हो, तो मुझे एक चीजह लट करने पड़ेगी या distance या time, इसमें क्या लट करना is easy है, इसमें distance को लट करना easy है, क्योंकि A से B जीतना distance है, B से उतना distance है, तो मैंने suppose A से B तक का distance क्या ले लिया, X, A से B तक का distance क्या ले लिया, मैंने, X, ठीकि, तो speed का formula क्या पड़ा था, distance over time, तो time का formula क्या बन जाएगा, distance over speed, बन जाएगा, तो time from a to b, time from a to b, that will be, बन जाएगा, distance over speed, distance कितना a से b मे, x speed कितन है बही, v1, तो x over मे v1, time from b to a, that is t2, distance x speed v2, अब लगा अधोभी average speed का formula, average speed, total distance कितन है, x distance a से b, x distance b से a, तो 2 a total distance कितना हो गया, 2 x, time t1 plus t2, यही time लगा, तो 2 x simplify करने के लिए, यहां से x common निकाल लो, तो x common, 1 by v1 plus 1 by v2, x x का answer, तो 2, यहां पे LCM ले लो भजी, क्या आएगा LCM, v1, v2 आएगा, तो उपर क्या बनेगा, v2 plus v1, यह चीज़ों करने आती होगी सबको, इस v1, v2 को क्या करेंगे, उपर की तरफ shift करेंगे, तो क्या answer आएगा, 2, v1, v2 by v1 plus v2, ठीक है, clear होगया, समझा आगे, तो ऐसे निकाल लेंगे, हम average speed, हमने क्या किया, distance को let कर ले, क्यों let किया, because a से b और b से a में distance, same था, अब next बात करें, average velocity के, तो मझे बताँ, average velocity क्या होती है, average velocity होती है, displacement over time, displacement कितनी है बताओ, a से b, b से displacement कितनी है, 0, तो average velocity भी कितनी हो जाएगी, 0, तो this is the answer for average velocity, समझा आगे कैसे किया, अब इस question को, या a को type को question है, वो क्या है, बोलता है, body गई a से b, ठीक है, question किस form में दिया होगा, और बोलता है, half of the journey, half of the journey, के लिए speed है V1, next half distance के लिए, ठीक है, half distance की बात करते हैं, ऐसे बोलता है, first half with covered speed V1, second half with covered speed V2, बोलता है, अगें average speed निकालो, average velocity निकालो, motion and state line है, तो यह इस ही line के long move कर रहे है, ध्यान रखना, ठीक है, इसमें भी, तभी distance x हुआ था, अगर कहीं और सो जाता है, distance x नहीं होता, तो मैं इस को ले लेता हुआ, सुपर center point, अब यहां तक speed है, V1, आगे speed है, V2, अब अगें यहां तो distance let करना पड़ेगा, या time let करना पड़ेगा, तो क्या let करूं, क्या ही को ले, distance half half है, तो मैं इस distance को भी क्या लेता हुआ, X, इसको भी क्या लेता हुआ, X, तो time from A to C, half, कितना हो जाएगा, X by V1, T1 x by V1 हो जाएगा, distance by speed, T2 क्या हो जाएगा, X by V2, देखो ऐसे आएगा, T1 x by V1, क्योंकि distance x है, speed V1 है, T2 भी क्या हो जाएगा, X by V2, तो average speed का formula, total distance, कितना हुआ, 2x, total time T1 plus T2, क् सेम formula आएगा, तो इस question के लिए भी formula क्या आजाएगा, मेरा सेम average speed का कितना, average speed का formula आएगा, क्या, that is 2 V1, V2 upon में V1 plus V2, ठीक है, क्लिर हो गया, समझा है, अच्छा, ये V2 plus V1 को V1 plus V2 देखो बात एक है, average velocity क्या होगी, क्या, इसमें average velocity 0 होगी, तो answer है, नहीं, average velocity, यार जहा state time move कर रहा है, तो distance is equal to displacement, तो average velocity answer भी क्या है, same, 0 मत लिख देना, अब एक हो type पे सी question की, क्या type है, again इस question को लिखते हैं, यहाँ पे, अब वो बोलता है, A से B गया, for first half time, for first half time speed V1 है, कि पहले half में speed V1 है, for second half time, speed V2 है, again बोल लेगा average, वो निकालो, क्या, speed निकालो, ठीक है, A से भी जा रहा है, average speed, average velocity बात देखी है, अब इसमें क्या let करें, अब इसमें let करेंगे, time, क्योंकि half time, time दोनों में same दिया है, distance same है, नहीं है, वो मुझे नहीं पता, but time same दिया है, तो मैं suppose करता हूँ कि, यहा c तक भी time कितना लिया, t, c से b तक भी time कितना लिया, t, समझा गया, time क्यों लेट किया, पता लगया, क्योंकि इसमें क्या same है, time same है, ठीक है, अगेन यहाद रखना, यह point center में नहीं आना जरूरी नहीं है, डिपैंड करता है, V1 और V2 पे, उसमें बोला है, पहले जैसे, एक 2 घंटे की चलनी है, तो एक घंटे के लिए time, एक घंटे के लिए speed V1, अगले एक घंटे के लिए speed V2, तो formula क्या होता है, average speed का total distance upon total time, तो मुझे निकालना है, distance कहां से कहां तक, from A to C, from A to C, अब देखो, distance क्या होनेगा, speed into time, speed कितना है, V1 time कितना t, तो V1 into t, distance from C to B, V2 into t, होगा, तो average speed बता हुए कितनी, average speed है, total distance by total time, total distance कितना है, V1 t plus V2 t, total time कितना है, t plus t, इसको t by 2 let करोगे, तो tough हो जाएगा, कि half time को t by 2, तो t t let करो, भी ठीक है, तो उपर से t common आ गया, तो t V1 plus V2, और नीचे क्या है बाई, 2 t, तो t से t cancel, तो इसके लिए average speed का formula क्या आ गया, V1 plus V2 by 2, जब time equal दिया, तो formula क्या है, V1 plus V2 by 2, जब distance equal दिया, तो speed का formula क्या है, 2 V1 V2 by V1 plus V2, ठीक है, तो ध्यान रखना है, question में क्या बोला हुए, equal time बोला है, या equal distance बोला हुए, और यह formula है, नोट करें न, competitive question में, इसके कहीं बाद formula से सीजा-सीदे question बोला हुए, ठीक है, मा इतना बड़ा question क्यान जूरत नहीं है, जैसे बोल देगा, A से B speed 40, B से A speed 60, तो simple V1 V2 को 40 और 60 बोला हुए, जैसे इस टाब के question, वीडियो की last में quiz में सो होंगे, तो वो try कर ले न, ठीक है, स्कूल में question आने की चांसित बहुत होते है, statements हो गयोगी, बोला है, एक person ने, एक half of the total distance of V node speed से cover किया, इसको V के निचे 0 लगा है, इसको बोलते है, V node, जहां रखना, बड़ी बाद टम्यूस हो गया, और remaining part of distance with velocity V1 for half the time, and V2 for other half of the time, find the mean velocity, mean velocity मतला average velocity निकालने है, question थोड़ा सा complicated है, but अगर तुमने कोश्यों को समझ लिया, तो इसली हो जाएगा, पहली बातो mean velocity formula क्या होता है, displacement over time, अब हमें बोला था, equal distance cover करें तो equal distance let कर लो, equal time हो तो equal time let कर लो, इसमें बोला है, पहला अद्धा distance V node से, अगले अधे distance में half time के लिए V1, half time के लिए V2, तो सरसे पहल से थोड़ी चीज़ समझ आएगी, तो A और B point, total distance suppose मैं ले लेता हूँ, suppose X, let's लो करना पड़ेगा, तो ये distance भी कितना आगया, X by 2, ये distance भी कितना आगया, X by 2, X by 2 में तो speed C दी हुए है V node, ये तो given ही है, ठीक है, अब मुझे speed चाहिए किस में, इसमें speed दी हुए है, कि half time के लिए speed है V1, half time के लिए speed है V2, कि अगर ये T time है, तो ये भी कितना time है, T, कि C से D तक अगर time T लग रहा है, तो D से B तक भी कितना time लग रहा है, T, और ये total distance A से C तक कितना है, X by 2, ये भी total distance कितना है, X by 2, अब जब भी ऐसा question आए, तो ध्यान रगना, मेरा जो final answer आना है वो final answer सिरफ V1, V1 और V2 में आना है, ये जो X और T, मैंने खुद लट किया है, ठीक है, तो displacement तो मुझे पता लगी कितना है, X, अब मुझे निकालना है time, तो time from A to C, कितना है time A to C, distance कितना, X by 2, speed कितनी, divide by V1, तो क्या आजाएगा, X by 2 V1, V1 और को अपर मत ले जाना, देखना पड़ता है, ये ऐसे denominator में आएगा, तो ये 2 निचे आएगा, ठीक है, अब, now C से D तक का time कितना है, T, तो distance निकालो, distance निकालो, distance निकालो, मुझे C से D तक का, from C to D, कितना है, सपोस मने इसको लेट करते है, D1, इसको distance को लेएगा, D1, कितना है, speed इंटु time formula होते, distance का भी पड़के है, तो V1 इंटु time कितना, T, distance from D to B, इसको मने सपोस लेए, D2, तो that will be equal to V2 इंटु T, तो देखनो, D1 प्लस D2 करके, क्या, X by 2 आ रहे है, देखनो, D1 प्लस D2 करके, X by 2 आ रहे है, तो D1 प्लस D2 करके, X by 2 आ रहे है, तो, D1 प्लस D2, that is equal to X by 2, D1 प्लस D2 की value पुट कर दो, क्यों कर रहो, क्योंकि मुझे यहांसे time निकालना है, T की value, D1 प्लस D2, D1 कितना है, V1 T, प्लस V2 T, that will be X by 2, तो यहांसे T क्या आ रहे है, T, पहले तो ही देखनो, V1 प्लस V2, that will be X by 2, T D will be equal to X by 2, V1 plus V2, आगे समच, ठीक है, इस time को स्पोस मैं ले ले तो हूँ, T नोड, जो A से C तक था, लगा तो formula भी average velocity का, average velocity स्पोसी होमला, displacement upon time, अब बोडी कहां से कहां गई, बोडी गई, A से B, displacement कितना हुई, X, time कितना ले रहा है, यहां तक तो time ले आ, T नोड, A से C तक, C से D तक T, D से B तक भी T, तो क्या आगया, X by T नोड plus 2T, यह आगा, तो X by T V node की value पुट करो, X by 2 V node, अच्छा, इस T plus T को में 2T लिख दूँ, तो plus 2 into T की value पुट करो, X by 2 V1 plus V2, cancel कर दो बहिसको, तो average velocity will be equal to, देखो क्या बचा पहले दो, X by 2 V node, plus calculation length ही है बस, यहां तक सारा physics का काम था, इसके बाद सारा math का काम है, तो अगर समझ नहीं आ रहा है, तो मारी physics week नहीं है, math week है रहा है, तो मैस के उपर बर्ख करो अपने, तो अब calculation करनी है, तो क्या यहां से X common आ रहा है, बच्छा क्या, 1 by 2 V node, 1 by V1 plus V2, यह आगे रहा, X, X cancel, तो 1 by LCM लेलो है, क्या है क्या है, LCM 2 V node, V1 plus V2, और क्या है यहां पे, V1 plus V2 plus 2 V node, अब इसको उपर shift कर दो, क्या है आएगा, 2 V node, V1 plus V2, अपन में V1 plus V2 plus 2 V node, this will be your answer for the average velocity, समझा आएगा क्या हमने, एक बारात एक लो जल दी, हमने, हमें दिया था, half of the distance के लिए speed V node, तो मने लेलिया, total distance X, X by 2 के लिए V node, फिर बाकी half में, half time के लिए speed है V1, तो मैंने इसको half time को लेलिया T, तो दूसरा half time क्या हो जाएगा T, उसके लिए क्या लिए V2, तो इसके बाले T node निकालना, वो easy था, distance by speed, then distance from C to D निकाला, time T लिया था, तो क्या हो का फॉर्मल लगा दिया, ठीक है, note कर लो, और question को important mark कर लो, अब next question, again NCRT question, हम अपने lecture में सारे NCRT question cover करेंगे, back exercise के भी as well as hold भी, तो देख लो question क्या है, बोला है, एक person है, उसके घर से market तक का distance 2.5 km है, मार्क घर से market गया, 5 km पर आर की speed से, market से घर आया, market close थी, 7.5 km पर आर से, बोला है, average speed निकालो, average velocity निकालो, 0 to 30 minute, 0 to 50 minute, and 0 to 40 minute, तो सबसे पहले जब भी question दिया, उसको diagram दालो, diagram मतलब, अपने mind में बिठाओ की question में क्या given है, तो यह आ गया home, और यह आ गया market, यह distance दिया मुझे कितना, 2.5 km, जाते होगे speed कितनी है, home से market, 5 km पर आर, आते होगे speed कितनी है, 7 km पर आर, जब मने average velocity निकालनी है, यह average speed निकालनी है, तो मझे time पता होना चाहिए, तो सबसे पहले time निकालो, distance दिया हो, speed दिया होगे, तो मैं सबसे पहले time निकालो, home से market का, time taken by the person from home to market, मने shortcut language लिखिया, तुम पूरा लिखना, home से market तक का distance कितनी है, 2.5, speed कितनी है, 5, 5, तो distance will be, no, speed will be 2, time will be distance over speed, तो 2.5 over 5, that will be 1 by 5, अब, distance kilometre में है, speed kilometre पर आर है, तो answer will be half hour, और I can say 30 minute, आदे घंटे में 30 minute होगे, मार्किट से घंटे में लगे, 30 minute, मार्किट से घंटे में लगे, है, 20 minute, तो पहले पाट के लिए करते हैं, 0 से 30 minute, 30 minute पर है कां पर हो, देखो, मार्किट जाने में कितनी लग रहा है, 30 minute, मतलब initial position तो उसका home है, और final position उसका market है, 30 minute में पहुंच रहा है, तो average speed का formula, यार वो दीगी हुई है, speed में, यह कितनी ही हुई है, 5 km पर हार, home से market, और average velocity, same ही आएगी, क्योंकि एक straight line move कर रहा है, एक डिरेक्शन में, 5 km पर हार, ठीक है, clear, then second part, 0 to 50 minute, अब 50 minute पर देखते है, कहां पर है, 30 minute लगे थे घर से market जाने में, 20 minute लगे वापस आने में, मतलब 50 minute के बाद, home से start किया, home पर ही वापस आ गया, 30 minute जाने में, 20 minute आने में, तो average speed का formula, total distance by total time, total distance कितना, जाते हो 2.5, आते हो भी 2.5 तो, 2.5 प्लस 2.5, upon time कितना, 50 minute, अब distance km में, तो इसको hours में change कर लो, तो 50 minute में कितने hours होंगे, divide by 60, आते सबको 50 by 60 hours, ठीक है, that will come out to be 5, divide by 5, 50, and 60 multiply में चल जाएगा, cancel, that will come out to be 6 kilometer per hour, समझा आगे, clear, यहां आपने minutes को, hour भी change कर लेगा, then average velocity, काहन से start किया था, घर से, काहन पे है, घर पे, तो average velocity कितनी, 0, क्यों, displacement 0 है, अब next बोलते हैं, next बोल रहा है, 0 से 40 minute के लिए, ठीक है, इसको note कर लो, फिर अभी discuss करते हैं, मैं रब करो हैं फिर से, अब next part जान समझे ना, सबसें बोल रहा है, 0 से 40 minute, 0 से 40 minute पे निकालना है, कि 40 minute पे वह है कहां पे अभी, 30 minute पे तो यहां तक है, मुझे पता है, अब आगे कितने, 10 minute और लगे, और 10 minute वह आपस चल रहा है, तो सपोज इस point पे आगया, वह 10 minute अभाग, तो टोल रहा है, तो मझे यह distance निकालना है, अब वापस आते, स्पीड है कितनी, 7.5 km पर आठ, तो distance covered in 10 minutes, पता लगे 10 minutes क्यों हो, क्योंकि 30 minute तक तो पता है, यहां पे है, 30 से 40 का निपता, 10 minute का distance निपता, तो 10 minute का distance मैं निकाल लेता हूँ, अब 10 minute के distance के लिए, स्पीड कितनी है, स्पीड है 7.5, और टाइम कितना है, 10 minute, तो distance को हो ना, स्पीड इंटो टाइम, तो टाइम क्या आ जाएगा, 10 by 60 hour, ठीक है, तो 75 into 10 by 60, क्या है आएगा, स्पीड इंटो टाइम, स्पीड इंटो टाइम, तो 7.5 था, 2.5, तो गूमाट तो बी 1.25 किलोमेटर, आएगा 1.25 किलोमेटर, अब 1.25 किलोमेटर आगे, एक तरीक और था निकालनेगा, कि 20 minute में वापस आ रहे, 10 minute में, आदे distance पोगा, तो 2.5 का आफ, 1.25, तो मतलब, चलो में मार किया मना आएता, तो हाफ होगा, यहाँ पे, वापस आगया, कितना, 1.25 किलोमेटर, वापस आगया, अब निकालो पहले आएवरेज स्पीड, तो आएवरेज स्पीड का फर्मुला किया होता है भाई, टोटल दिस्तेंस अपोन टोटल ताइम, टोटल दिस्तेंस कितना है, अब ढ़ाएज किलोमेटर, आगे, मज़ 2.5 आगे, 1.25 पीछे, तो इंतनों को आड कर तो, 2.5 plus 1.25, टाम कितना, 40 बिनित है, 40 बाई 60, अब लेना है, तो यहाँ एवरेज स्पीड, तो यहाँ, तो यहाँ आएवरेज स्पीड, आब तो यहाँ एवरेज स्पीड, कर देना, फिर इसको मुल्टिपकर कर देना, जैसे मर्जिमन करें तुमारा, average velocity formula क्या होता है, average velocity formula होता है, displacement upon time, अब displacement कितनी है, initial point क्या है, मेरा यह home, final point क्या है, यह, तो यह distance displacement है सबसे शोटर जैसे है, तो कितना है है, 1.25 km, जैसे है, तो 1.25 divided by 40 by 60, तो 1.25 into 60 by 40, इसको solve कर देना, तो मारा किसका answer आजेगा, average velocity गा, टीक है, अब नेक्स क्योशन, HC वर्मा बुक का क्योशन है, बोले एक घड़ी में मिनेट की सुई है, वो चार सेंटिमेटर लंबी है, बोले उसकी average velocity निकाल, उसकी टिप की, जब टाइम हो जाए, 6 a.m. से 6.30 a.m. और 6 a.m. से 6.30 p.m., ठीक है, तो एक घड़ी बनाने पड़ेगी roughly, ड्राइंग मेरी खावस अच्छी नहीं है, यह 12, यहाँ पे 3, यहाँ पे 6, यहाँ पे 9, ठीक है, पहले बोले 6 a.m. से 6.30 a.m., तो यह 6, एक सुई है, एक सुई है, तेक है, अब मिनेट हैंड कों सा है, मिनेट हैंड यह बला है, है ना, अब यह कहाँ पे आगी सुई, 6.30 a.m. तो टाइम कितना लगा पहले मुझे बताओ, इसमें, इसमें टाइम लगा भाई, फाइनल टिप यहां पे है, तो पहले यहां पे है, फाइनल टिप यहां पे है, तो यह बताओ, यहां भी 4 cm है, तो मने बताओ, displacement कितनी होई, यहां से, मिनेट वाली सुई, घूम के, यहां पे आगी, बट इसमें कितनी होई, इनिशल पोइंट और फाइनल पोइंट, इसमें कितनी होई, टोटल यह बताओ, इस यह बताओ, तो पहले पाट के लिए, displacement is 8 cm, तो मुझे क्या निकालना है, average velocity, तो average velocity is displacement per unit time, टोटल time बोला है, time बोलो, displacement कितना है, 8 cm की, time कितना लगा, 30 minute, इसको second में क्राट कर लो, सेंटीमेटर पर सेकंड लिए, तो 30 into 60, सेकंड, जो भी अंसर आएगा, साथ में लिए लिए सेंटीमेटर पर सेकंड, कर लो के सौल, टीक है, calculation करना है, next part के लिए, अब 6 a.m. से 6.30 p.m., swing की position तो यह रहनी है, ना, सुबे के साढ़े छे हूं, चाहे साम के साढ़े छे हूं, तो मतलब displacement तो इसमें भी कितनी रहेगी, 8 cm की, बट टाइम चेंज हो गया, अब मुझे बताओ कितना टाइम लगा, 6 से साढ़े छे में, सुचो, 6 से साढ़े छे में, 6 a.m. से 6 p.m. तक कितना टाइम लगेगा, 12 घंटे, 6 a.m. से 6 p.m. तक 12 घंटे, आगे कितना, आदा घंटा और, तो आइकें से 12.5 घंटे, समझ आए कैसे, यह लिखलो, 12 घंटे, सुबह के 6 से, शाम के 6, 12 घंटे होगे, देन 30 मिनट और, तो इसको मिनट में कनोट करेंगे, तो कितना आएगा, 12 घंटे में कितना मिनट, 720, मुल्टिपले 60, प्लस 30 मिनट, तो अगेन अवरेज विलोसिटी निकाल लिया मैंने, इस पार्ट के लिए, तो अवरेज विलोसिटी फॉर्मुला क्या होता है, तो आज का हमारा पूरा लेक्चर था, आवरेज पेडुपेड, और एवरेज विलोस्टी पहा, सबसे फैले हमने आवरेज पीडी का फॉर्मुला पड़ा, झाल